Hello everyone, welcome to my channel. So दूध जितना पीने के लिए फ़ायदेमंद होता है, उतना ही स्किन पर लगाने के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। अगर आप दूध का इस्तेमाल स्किन पर करते हैं तो दूध स्किन के रंग को दूध जैसा ही सफ़ेद कर सकता है। अगर आपके बच्चे की स्किन सांवली हो गई है तो दूध के इस्तेमाल से आप अपने बच्चे के रंग को दूध जैसा ही सफ़ेद कर सकते हैं। आज की होम रेमेडी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है so please subscribe my channel, जिससे कि मेरी हर वीडियो आपको आपके फ़ोन पर मिलती रहेगी। सो सबसे पहले मैं यहाँ पर लूँगी बेसन। त्वचा को निखारने के लिए बेसन का इस्तेमाल सदियों से किया जा रहा है। बेसन त्वचा को मुलायम और गोरी बनाता है, त्वचा से एक्सेस ऑयल को हटा देता है, त्वचा को गहराई से साफ करता है, जिससे धूल मिट्टी गंदगी अच्छे से साफ हो जाती है और उसे वापस आने से भी रोकता है। इसके छोटे-छोटे कण स्किन से डेड स्किन को हटाने का काम करते हैं। सो बेसन स्किन पर ग्लो लाता है। बेसन में स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ भरपूर मात्रा में होती है, जिससे रंगत निखरने लगती है। इसके बाद मैं यहाँ पर इसमें ऐड करूँगी चंदन पाउडर। चंदन त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। चंदन में एंटी टैनिंग गुण होता है, जो स्किन को टैनिंग से बचाता है। चंदन की तासीर ठंडी होती है, इसे लगाने से त्वचा को ठंडक मिलती है। धूप में जाने की वजह से जो स्किन पर रैशेज हो जाते हैं, रेडनेस आ जाती है, चंदन पाउडर उसे साफ कर देता है। चंदन में एंटीसेप्टिक गुण होता है, जो त्वचा से बैक्टीरिया को ख़त्म कर देता है, त्वचा को एक्सफोलिएट करता है, जिससे त्वचा की रंगत निखरने लगती है। सो इसके बाद मैं इसमें ऐड करूंगी कोकोनट ऑयल। नारियल का तेल स्किन को बेहतर बनाने और ग्लो लाने के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। नारियल का तेल स्किन पर सनस्क्रीन की तरह काम करता है। इसके इस्तेमाल से स्किन पर सनबर्न नहीं होता है। इसकी तासीर ठंडी होती है, जिससे ये स्किन से रैशेज को भी साफ कर देता है, स्किन को ठंडक देता है। नारियल के तेल में मौजूद विटामिन ई और omega three fatty acid skin को बेहतर बनाते हैं, जिससे ये स्किन को मॉइस्चराइज करता है, स्किन से रूखेपन को ख़त्म कर देता है, स्किन को चमकदार बनाता है। सो नारियल का तेल स्किन को ग्लोइंग करता है। नारियल के तेल में एंटीबैक्टीरियल गुण होता है, जो आपके बच्चे की स्किन को इन्फेक्शन से भी बचाएगा। नारियल का तेल स्किन की रंगत को निखारने में भी मदद करता है। अब मैं दूध की मदद से एक स्मूथ पैक तैयार कर लूँगी। दूध नेचुरल क्लिनजर की तरह काम करता है स्किन पर, जिससे स्किन एक्सफोलिएट होती है। दूध स्किन को नेचुरली मॉइस्चराइज करने में हेल्प करता है, जिससे स्किन का रूखापन खत्म हो जाता है। दूध पीने के लिए ही नहीं बल्कि स्किन पर लगाने के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। दूध के इस्तेमाल से त्वचा की रंगत निखरने लगती है। दूध स्किन से डेड स्किन को हटा देता है, जिससे स्किन हेल्दी और ग्लोइंग हो जाती है। दूध के इस्तेमाल से आप अपने बच्चे का रंग दूध जैसा ही सफ़ेद कर सकते हैं। सो गाइज़, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इसका एक स्मूथ पैक तैयार कर लिया है।
आपको ये पैक अपने बच्चे की स्किन पर हफ़्ते में दो से तीन बार ज़रूर अप्लाई करना है इसका सबसे अच्छा रिजल्ट देखने के लिए। एंड इसे आपको राउंड राउंड करते हुए आपके बच्चे की स्किन पर अप्लाई करना है, हल्की हल्की मसाज करते हुए। उसके बाद आपको इसे आठ से दस मिनट आपके बच्चे की स्किन पर छोड़ देना है। फिर आपको नॉर्मल पानी के साथ में इसे साफ़ कर देना है। सो कुछ इस तरह से आप इस पैक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे बच्चे ही नहीं बल्कि बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी त्वचा की रंगत को निखारने के लिए। सो गाइस, वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.